रोहित और उसका छोटा भाई अमित अनाथ है। रोहित एक महत्वाकांक्षी गायक है और एक ऑटोमोबाइल शोरूम में काम करता है। वहीं उसकी मुलाकात सोनिया से होती है, जो एक अमीर बिजनेसमैन सक्सेना की बेटी है। दोनों के बीच प्यार पनपने लगता है। एक क्रूज पर दोनों बहस करते हुए गलती से एक लाइफ बोट में गिर जाते हैं, जो उन्हें एक निर्जन द्वीप पर ले जाती है। वहां साथ बिताए समय में वे एक दूसरे कुछ समय बाद सक्सेना उन्हें ढूंढ लेता है और बचा लेता है, लेकिन वह इस रिश्ते का विरोध करता है क्योंकि उसे अपनी बेटी के लिए एक अमीर लड़का चाहिए। दबाव में आकर रोहित को अपनी नौकरी छोड़नी पड़ती है। रोहित सक्सेना को चुनौती देता है कि वह एक सफल गायक बनेगा और सोनिया को हासिल करेगा। दोस्तों की मदद से वह एक म्यूजिक एल्बम तैयार करता है जो उसकी अपने पहले कॉन्सर्ट से एक दिन पहले रोहित अमित को स्कूल से लेने जाता है। वहीं वह गलती से पुलिस कमिश्नर की हत्या का गवाह बन जाता है, जो उसके बॉस शक्ति मलिक और दो भ्रष्ट पुलिस अफसरों के ड्रग रैकेट का पर्दाफाश करने वाला था। मलिक और उसके आदमी उसे पकड़ लेते हैं और भ्रष्ट पुलिस वाले उसे एक पुल से नीचे समंदर में फेंक देते हैं। भाग्य से उसी समय एक अमीर दंपति राजू मल्होत्रा और सुमन मल्होत्रा, जो भारत घूमने आए थे, उस पुल के पास से गुजर रहे थे। सुमन की नजर अचानक पानी में एक व्यक्ति के तैरते हुए शरीर पर पड़ी। वे तुरंत अपने ड्राइवर को रोकते हैं और मदद के लिए चिल्लाते हैं। स्थानीय लोगों की मदद से वे रोहित को पानी से बाहर निकालते हैं और पास के अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल में डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि रोहित को सिर में गहरी चोट लगी है, जिससे उसकी याददाश्त चली गई है। उसे न तो अपना नाम याद है, न ही अपने परिवार या बीते हादसे के बारे में कुछ। यह सुनकर राजू और सुमन का दिल पिघल जाता है और वे उसे अपने साथ न्यूजीलैंड ले जाने का फैसला करते हैं ताकि उसकी अच्छी देखभाल कर सके। न्यूजीलैंड पहुंचने पर राजू और सुमन ने रोहित को नया नाम राज दिया और उसे अपने बेटे की तरह पालना शुरू किया। धीरे धीरे राज ने उनके साथ अपने नए जीवन में कदम बढ़ाए और न्यूजीलैंड में ही अपनी गायक की प्रतिभा को पहचानना शुरू किया। उसकी गायकी की प्रतिभा से वह धीरे धीरे लोकप्रिय होने लगा, लेकिन उसे अपने अतीत के बारे में कुछ भी याद नहीं था। कुछ महीनों बाद सोनिया न्यूजीलैंड में अपनी चचेरी बहन के पास छुट्टियां मनाने आती है। एक कार्यक्रम में वह राज नाम के एक युवा गायक से मिलती है, जो हूबहू रोहित जैसा दिखता है। पहले तो सोनिया को लगता है कि वह अपने प्यार को खोने के बाद भ्रमित हो रही है, लेकिन धीरे धीरे उसे यकीन हो जाता है कि यह रोहित ही है। वह राज के करीब जाती है और उसे अपने रिश्ते के बारे में बताने की कोशिश करती है, लेकिन राज को कुछ भी याद नहीं आता। फिर भी सोनिया के प्रति उसकी अजीब सी आत्मीयता और कुछ धुंधली यादें उसके मन में उभरने लगती हैं।
एक दिन जब सोनिया और राज एक कॉन्सर्ट के बाद बाहर निकल रहे होते हैं तो उन पर हमला होता है। इस संघर्ष में राज के सिर पर चोट लगती है और धीरे धीरे उसके दिमाग में छिपी पुरानी यादें जागने लगती हैं। उसे एक एक कर सब कुछ याद आने लगता है। उसका नाम रोहित, उसका परिवार, सोनिया और पुल से फेंके जाने का हादसा। सब कुछ याद आते ही रोहित का इरादा पक्का हो जाता है। वह सोनिया और अपने न्यूजीलैंड वाले माता पिता राजू और सुमन को पूरी सच्चाई बताता है। सोनिया और उसके पुराने दोस्तों के साथ मिलकर वह भारत लौटता है और अपने दुश्मनों का सामना करने की योजना बनाता है। वे रोहित की जिंदा लौटने की अफवाह फैलाते हैं। अपने कमबैक कॉन्सर्ट में रोहित फिर से गाने के लिए मंच पर आता है और उसके दुश्मन उसे खत्म करने की कोशिश करते हैं, लेकिन रोहित पहले से तैयार था। इसके बाद शिंदे और कदम सोनिया का अपहरण कर लेते हैं। रोहित अपने दोस्तों के साथ उनकी खो में पहुंचता है और संघर्ष में शिंदे और कदम का अंत कर देता है। तभी मलिक सामने आता है और बताता है कि असली मास्टरमाइंड सक्सेना ही है। सक्सेना अपनी सच्चाई उजागर होते देख भागने की कोशिश करता है, लेकिन पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। अब रोहित को अपनी यादें भी वापस मिल चुकी थी और उसे नया परिवार भी। वह अमित को भी अपने साथ न्यूजीलैंड ले जाने का फैसला करता है। सोनिया, जो अभी भी उससे बेहद प्यार करती है, उसके साथ नए जीवन के लिए जाने का फैसला करती है। आखिरकार रोहित और सोनिया अपने नए माता पिता राजू और सुमन मल्होत्रा के साथ एक सुखी जीवन की शुरुआत करते हैं।